जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Mr.Scalper की एक और नई वीडियो में और मैं हूं आप सभी का दोस्त संचित। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं nifty के बारे में। nifty में हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से मार्केट ने इंपॉर्टेंट लेवल्स को फॉलो किया है, कल किस तरीके से हम स्ट्रेटेजाइज कर सकते हैं, ओवरऑल कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स जो मेरे को आपको लेवल्स के बारे में देनी है, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं सेक्टर के साथ। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक है मैं 2000 लाइक्स जो कि आप पूरा कर ही देते हैं। चलिए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली चीज़, हमारा nifty में क्या प्लान था फ्राइडे के सेशन में, हमने क्या देखा था, किस तरीके से मार्केट ने बिहेव किया था। हमारा क्या चीज़ क्लियर थी कि मार्केट 15 मिनट चार्ट में, 5 मिनट चार्ट में एक रेंज बना के घूम रहा था। नीचे की साइड ये रेंज क्या थी, 850 840 की रेंज थी। ऊपर की साइड ये रेंज क्या थी, 940 950 की रेंज थी। मार्केट ने आज पहले तो गैप डाउन किया। गैप डाउन क्यों किया? IT की वजह से। अगर IT में जाते हैं हम लोग, डेली चार्ट में IT का लगाता हूँ, तो एक तो बहुत बड़ा गैप डाउन हुआ, उसके बाद थोड़ी बहुत हल्की फुल्की रिकवरी हुई, बट उसके बाद भी ये जो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है 35,500 का IT sector के लिए, उसके नीचे ही बंद हुआ। एक बार ऊपर जाने की कोशिश करी थी। तो फ्रेश वीकनेस अगर आपको IT में करनी है तो ये नीचे ना एक सपोर्ट है जो मैंने लास्ट टाइम भी बनाया था, जो वीकनेस का मोमेंटम है, यहाँ पे थोड़ा साइडवेज चॉपी इस टाइप का आपको मोमेंटम दिखेगा। अगर ये इस 35,500 का जो लेवल है ना, इसको नहीं तोड़ पाता है IT index, तो वीकनेस शॉर्ट करने की आपको मिलेगी जब 34,500 के नीचे ये ब्रेकडाउन दे देगा। अगर ये 34,500 के नीचे ब्रेकडाउन देता है तो ये नीचे की साइड इसके पास 33,200 तक का कोई सपोर्ट नहीं है। मतलब जैसे हज़ार बारह सौ पॉइंट का इस तरीके का फॉल जो है एक दिन में तो नहीं, बट एक दो दिन, तीन चार दिन लगा के इस सपोर्ट के नीचे जो है देखने को मिलेगा। बट जब तक ये सपोर्ट होल्ड कर रहा है 34,500 का, आप लोगों को IT में डरने की बात नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग IT में थोड़ा पैनिक हो रहे हैं। IT बहुत रनअप किया है, अगर कूल ऑफ होता है, थोड़े दिन बेस बनाता है, साइडवेज जाता है, तो उसमें कोई आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये एक्यूमुलेट करने का टाइम होता है। अच्छे क्वालिटी के जो IT stocks हैं, अगर आपको डिप मिल रहा है तो आप लॉन्ग टर्म के लिए उसे ऐड कर सकते हैं। मान लीजिए अभी जो है इस लेवल 34,500 के जितना पास आता है आप ऐड कीजिए, और नीचे जाता है तो और ऐड कीजिए लॉन्ग टर्म एक्यूमुलेशन के लिए, वेल्थ जनरेशन के लिए। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, इस तरीके से आप IT sector को प्ले कर सकते हैं अभी के लिए। nifty की अगर हम उसी तरफ बात करें, nifty में जो गैप डाउन हुआ उसके बाद गैप डाउन के बाद सीधा बाइंग आनी स्टार्ट हो गई और पहली 15 मिनट की कैंडल नहीं दिखा दिया कितनी स्ट्रेंथ है, सपोर्ट से बाउंस किया, इसके नीचे जाता तब हमारी क्या एक्सपेक्टेशन थी 780 775 तक की थी, बट उसकी बात ही नहीं आई और हम लोग 940 950 का ब्रेकआउट करके ऊपर की साइड 18,000 फाइनली क्रॉस कर गए हैं।
बट ये दोबारा से ये वीकनेस और उसके बाद ये दिक्कत क्यों आई, सबसे पहले हम ये चीज़ समझते हैं। देखिए, एक तो ब्रेंट क्रूड 84 डॉलर को क्रॉस कर गया है, क्रूड ऑयल का प्राइस नेगेटिव है, बहुत बड़ा नेगेटिव है अगर आप इंडियन मार्केट्स के लिए बात करें तो, क्योंकि हम लोग जो है नेट इंपोर्टर्स हैं, हम लोग ऑयल को बाहर से मंगाते हैं, तो वो हमारे लिए एक नेगेटिव चीज़ होता है। और ओवरऑल आप देख ही रहे हैं पेट्रोल डीजल का किस तरीके से कॉस्ट बढ़ रहा है, तो ओवरऑल वो सेंटिमेंटली नेगेटिव है। तो अगर उसमें कुछ कूल ऑफ देखने को मिलता अगर आज के दिन इंट्राडे, तो हमें ये गेन्स जो है वो होल्ड रहते हैं। बट ये लोगों ने प्रॉफिट बुक करके हैं, कोई ऐसा नहीं कि फॉल आया कुछ चीज़ हुई। रेजिस्टेंस दिख रहा था लोगों को दो तीन बार 18,000, 25, 18,030 के लेवल पे यहाँ पे रेजिस्टेंस लोगों को मिल रहा था। तो लोगों लोगों ने क्या सोचा, एक बार प्रॉफिट बुक कर लेते हैं, कल दोबारा देखेंगे, क्योंकि ओवरनाइट अगर क्रूड ऑयल 86, 85, 87 के आसपास निकल गया, मान लीजिए क्रूड ऑयल में कुछ ब्रेकआउट आ जाता है नेगेटिवली, तो मार्केट हो सकता है गैप डाउन मिले और वहाँ से बाइंग आनी शुरू हो। तो ये सेलिंग देख के अब कोई घबराना या ये चीज़ की बात नहीं है, बट ये जस्ट मार्केट के सेंटीमेंट के साथ ट्रेडर्स जो है वो प्रॉफिट बुक करके गए हैं। ऑप्शन चेन डेटा अब क्या बन रहा है, सबसे पहले nifty में अगर हम बात करें आज के दिन, यहाँ पे अगर मैं देख रहा हूँ एक दिक्कत जो अभी भी बनी हुई है, अट्ठारह हज़ार, एटीन थाउजेंड की जो स्ट्राइक है उसके ऊपर नाइन्टी फोर थाउजेंड के आसपास कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं, ट्वेंटी टू थाउजेंड के आसपास ओपन इंटरेस्ट आज के दिन ऐड हुआ है। उसके अलावा आज के दिन अगर कॉल राइटिंग हुई है तो सेकंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना है 18,300 के ऊपर, 18,300 के ऊपर, जहां पे 71,000 के आसपास ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है, 21,000 के आसपास ओवरऑल आज के दिन एडिशन हुआ है। अगर हम पुट की साइड देखते हैं, 18,000 के लेवल पे 38,000 के आसपास चेंज इन हुआ ही है, मतलब इतने कॉन्ट्रैक्ट्स लोगों ने राइट करे हैं, 50,000 के आसपास जो है वो राइटिंग करके गए हैं। देखिए मार्केट कहाँ पे बंद हुआ है, 50 पॉइंट नीचे, उसके बाद भी 18,000 का जो पुट राइटर है वो इतना कॉन्फिडेंट है कि वो 50,000 लोग, मतलब 50,000 कॉन्ट्रैक्ट जो है वो राइटिंग करके गए हैं। तो ये चीज़ जो है आपको समझनी चाहिए। आज स्पेशली एफ एन ओ डेटा बहुत इंटरेस्टिंग होगा। अब एफ एन ओ डेटा में क्या ये जो राइटिंग है, पुट राइटिंग, ये एफ आई आईज द्वारा करी गई है, प्रोज द्वारा करी गई है या रिटेल द्वारा करी गई है। अगर रिटेल द्वारा करी गई है तो हो सकता है हमें थोड़ा और एक गैप डाउन मिले, जिससे इन जो पुट राइटर्स हैं इनके ऊपर प्रेशर देखने को मिल सकता है। बट अगर जैसे हमने फ्राइडे के डेटा में देखा था, सेवेंटी नाइन हंड्रेड पे हमने देखा था कि हल्की फुल्की राइटिंग प्रोज और एफ आईज द्वारा करी गई थी, बट मेनली पुट राइटिंग जो है सेवेंटी नाइन हंड्रेड पे भी रिटेल द्वारा करी गई थी। तो वो चीज़ हमने देखी, मार्केट गैप डाउन हुआ उस लेवल से काफ़ी नीचे, 50-60 पॉइंट नीचे, और उसके बाद जो है वहाँ से बाइंग आनी शुरू हुई। तो रिटेल के डेटा के अगेंस्ट कुछ ना कुछ मोमेंटम हमें देखने को मिल ही जाता है अगर आप ओवरऑल डेटा वाइज देखें तो। डेटा के ऊपर एक बड़ी वीडियो बहुत ही जल्द आने वाली है, उस चीज़ की मैं प्लानिंग कर रहा हूँ। बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट है, मैं जानता हूँ, बट थोड़ा बहुत डिले हो रहा है, बट don't worry, video बहुत जल्दी आएगी।
अब कल के लिए क्या सिनेरियो बन रहा है कि जब तक हम 18,000 के ऊपर नहीं निकलते, ये कॉन्ट्रैक्ट्स जो हैं, ये बहुत बड़ा नंबर है 94,000, ये ट्रैप नहीं होंगे। नीचे की साइड मानता हूँ 18,000 पे 50,000 कॉन्ट्रैक्ट्स जो है वो पुट राइटिंग करके गए हैं, बट दिक्कत क्या है, अगर इस राइटिंग के मुकाबले कहीं पे कोई राइटर है तो वो सत्रह आठ सौ के ऊपर है एटी नाइन थाउजेंड के मुकाबले में, ठीक है। अब दिक्कत क्या है ना, कॉल राइटर्स को कहाँ पे दिक्कत होगी, अगर ये जो 18,000 की स्ट्राइक पर कॉल राइटर्स जो 94,000 बैठे हैं, ये अगर रिटेल क्लाइंट्स हैं, जो आज के दिन एडिशन हुआ है, अगर हम देखते हैं रिटेल क्लाइंट्स कॉल राइटिंग करके गए हैं तो बहुत स्ट्रॉन्ग ऊपर की साइड का मोमेंटम हमें मिल सकता है अगर हम कुछ सर्टेन लेवल ब्रेक करते हैं तो चार्ट के ऊपर, जिसकी हम अभी बात करने वाले हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब डेटा वाइज कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि पुट राइटिंग अच्छी हुई है और in the money put writing हुई है, ये एक और अच्छा एक पॉजिटिव स्टेप है। वर्ल्ड मार्केट की बात करें, डाउ जोन्स 34,500 का सपोर्ट होल्ड कर रहा है, अच्छी चीज़ है। जब तक ये होल्ड कर रहा है कोई दिक्कत की बात नहीं है। एक ही दिक्कत की बात है, ब्रेंट क्रूड ऊपर जा रहा है, उसके साथ में क्या दिक्कत हो रही है कि आज के दिन एक और अच्छी चीज़ है कि जो बॉन्ड मार्केट है वो बंद है, तो बॉन्ड यील्ड्स में कुछ बड़ा एक्शन होने की इतनी ज़्यादा कुछ उम्मीद नहीं है। और मेरे को भी लगता है कि यूएस मार्केट जो है वो शायद वेडनेसडे तक साइडवेज हो सकते हैं, कोई क्लियर ट्रेंड हमें देखने को ना मिले क्योंकि वेडनेसडे को उनकी फेड की मिनट्स आने वाली है और उसके बाद ही कुछ एक्शन होगा। खैर यूएस मार्केट की अब ज़्यादा बात करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि <laughs> हमारा मार्केट यूएस मार्केट या और किसी भी वर्ल्ड मार्केट के हिसाब से नहीं चल रहा है। अपनी स्ट्रेंथ पे इंडियन मार्केट जो है वो चल रहे हैं और स्पेशली गैप डाउन के बाद पूरी जो तेज़ी हमें चार्ट में आज के दिन देखने को मिली, क्योंकि लास्ट दो दिन से क्या हो रहा था, बड़ा गैप अप हो रहा था, उसके बाद साइडवेज हो रहा था, बड़ा गैप अप साइडवेज। आज हमें एक ट्रेडिंग मूव देखने को मिला जिसे हम ट्रेड कर पाए हैं। अब कल के लिए क्या है, देखो कल के लिए अब हमें क्या देखना है। आ, सबसे पहले 18,025, 18,030, आ, मैंने टेलीग्राम ग्रुप पे आपको आ, दिन में ही बता दिया था जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस एरिया 18,025, 18,030 है, क्योंकि इसके ऊपर अगर मार्केट एक 15 मिनट की कैंडल क्लोज दे देता, एग्रेसिव शॉर्ट कवरिंग आती, 18,100, 120 के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते थे। बट अब सेंटिमेंटली अब यूएस मार्केट में जो फ्यूचर्स वगैरह डाउन थे और उस, उसके अलावा IT sector में जो वीकनेस थी उसके कारण हमें ये ब्रेकआउट होता हुआ नहीं दिखा। अब कल के लिए यही हमारा ब्रेकआउट लेवल है। इसको थोड़ा अगर मेरे को शिफ्ट करना हो तो मैं इसे बोलूँगा 18,050 और 18,040, ठीक है। 18,040, 18,050 ये अब आपके लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन गया है। इस लेवल को अगर मार्केट निकालता है तो हमें एक दोबारा से अपमूव देखने को मिलेगा, जो हमें मार्केट कहाँ पे लेके जाएगा, 18,100 पे। इसके ऊपर अगर मार्केट सस्टेन करता है तो हम लोग जा सकते हैं 18,150 तक।
अगर आप मेरे से पूछो तो ये इंपॉर्टेंट लेवल है। अब 18,050 18,040 अगर निकालता है कल के दिन nifty तो दोबारा से ऊपर की साइड का एक अच्छा मोमेंटम मिल सकता है। वीकनेस कहाँ पे आएगी? पहला वीकनेस का साइन जो मिलेगा वो आपको मिलेगा 17,950 और 940 के नीचे अगर मार्केट डिप मारता है तो। गैप डाउन की बात नहीं कर रहा, ओपन फ्लैट होके या फिर गैप अप ओपन करके मार्केट अगर नीचे आने लगता है और फिर ये तोड़ता है, देन हमें थोड़ी वीकनेस देखने को मिल सकती है। अगर डायरेक्ट गैप डाउन हो जाए, मान लीजिए 850, 840 जैसे आज के दिन हुआ, इस लेवल के आसपास कहीं पे गैप डाउन होगा तो दोबारा से बाइंग एक मोमेंटम आ सकता है 940, 950 तक। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। 17 950 940 के नीचे निकलेगा, पहला साइन वीकनेस का। आ, दूसरा साइन कहाँ पे होगा, जब 840 एंड 850 दो दिन से इस सपोर्ट को होल्ड कर रहा है, जिस दिन इस सपोर्ट को टूटेगा वीकनेस आनी स्टार्ट हो जाएगी, ये आपको चार्ट पे दिख जाएगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। आ, देखो आ, बहुत सारे लोग इस चीज़ को बोलते हैं कि आ, भाई मार्केट बुलिश है, बट बीच बीच में कुछ लोगों की बातें सुन लेते हैं या फिर आप भी बोल देते हो कि ब्रेंट क्रूड क्रूड ऑयल जो है उसका प्राइस बढ़ रहा है, बॉन्ड यील्ड्स बढ़ रही हैं, तो वो चीज़ हमें तेज़ी करने नहीं देती है या फिर हम लोग अच्छे से मार्केट में पार्टिसिपेट नहीं कर पाते हैं। तो उसके लिए मैं केवल एक चीज़ बोलूँगा, एक आसान से एग्जाम्पल से आप समझिए। मान लीजिए आप क्रिकेट पिच पे क्रिकेट खेल रहे हैं, आपको पता है कि विकेट में जो है वो स्विंग है, जैसे आपको back back of the mind ये पता है कि ब्रेंट क्रूड बढ़ रहा है, जो फंडामेंटल्स हैं वो उतने सपोर्टिव नहीं है। आपने देखा रुपी जो है वो डिप्रिशिएट हो रहा है, वो एक और चीज़ नेगेटिव है इंडियन मार्केट्स के लिए, बट उसके बाद भी मार्केट का प्राइस तो ऊपर जा रहा है ना। तो विकेट पे स्विंग है, बट आपको शॉट रन बनाने के लिए शॉट मारने पड़ेंगे, शॉट खेलने पड़ेंगे। बट इसका मतलब ये नहीं कि आप रैश शॉट खेलने स्टार्ट कर दो। इस चीज़ को आपको समझना है कि आपको अगर तेज़ी खेलनी है, जो कि मोमेंटम में है, मोमेंटम तेज़ी की तरफ है, बिल्कुल है, आपको तेज़ी खेलनी है, बट आपको क्वांटिटी थोड़ी रिड्यूस करनी होगी और स्टॉप लॉसेस के साथ आपको कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना होगा। स्टॉप लॉस अगर आप दे रहे हो मार्केट को तो दे दो भाई, स्टॉप लॉस देने में कोई आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, स्पेशली इस टाइप के मार्केट में, क्योंकि वी नेवर नो कौन से एरिया से किधर से रिवर्सल आएगा जब तक फंडामेंटल चीज़ें नहीं सुधरती। जैसे ब्रेंट क्रूड ऑयल जो है वो अगर डाउन आना शुरू होता है 84 से वो 82, 81, 80 की तरफ आता है, देन आपको थोड़ा और कॉन्फिडेंस आएगा। बॉन्ड यील्ड डाउन आनी स्टार्ट होती है, देन आपको और कॉन्फिडेंस आएगा। और अगर हम बाकी सारी चीज़ें भी देखें फंडामेंटली, जो रुपी की स्ट्रेंथ है वो दोबारा आनी शुरू होती है तो और थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। तो ये चीज़ें आपको बैक ऑफ द माइंड रखनी चाहिए, क्योंकि सडन करेक्शन में ऐसा ना हो कि आप ज़बरदस्ती जो है गलत लेवल पे फोमो के चक्कर में एंट्री ले लो और उसके बाद फंस जाओ इन चीज़ों के चक्कर में, क्योंकि ये चीज़ें इफेक्ट डाल रही हैं। आज भी देखा मोमेंटम के बाद एक डाउनफॉल आया, वो इस वजह से आया क्योंकि फंडामेंटली अभी भी बैक ऑफ द माइंड लोगों के या जो ट्रेडर्स हैं, जो मार्केट पार्टिसिपेंट्स हैं, उनके माइंड में ये चीज़ चल रही है कि ओवरनाइट पोजीशन होल्ड करना इज़ नॉट फीजिबल, स्पेशली इस टाइप की कंडीशंस में। तो होपफुली आपको ये चीज़ समझ आई होगी। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।